उधर America और Britain ने एक बार फिर से यमन में ताबड़तोड़ हमले किए हैं। reports के मुताबिक ये हमले हूती विद्रोहियों के कब्जे वाले इलाके पर हुए हैं। अमेरिकी Air Force के मुताबिक 36 ठिकानों को Target किया गया है, जिनमें हथियार रखने की जगह, मिसाइल और एयर डिफेंस सिस्टम और रडार सिस्टम से जुड़ी हुई जगहें थी। हमले के बाद America ने कहा कि ईरान समर्थित गुटों पर हमला की ये बस अभी शुरुआत है। वहीं इराक और सीरिया के विद्रोही गुटों के ठिकानों पर America ने हमले कर ईरान के जो रणनीतिक गलती है उसे करार दिया है। America ने शुक्रवार को इराक और सीरिया में पिचासी जगहों पर हमले किए थे। ये हमले ईरान समर्थित गुटों के संगठन के ठिकानों पर किए गए थे। ईरान ने विदेश मंत्रालय ने कहा है कि इन हमलों में जो क्षेत्र में तनाव और अस्थिरता है उससे बढ़ जाएगी और साथ ही साथ इससे कुछ हासिल नहीं होगा। इससे पहले इराक ने कहा था कि America की इस कार्रवाई के विनाशकारी नतीजे हो सकते हैं।